हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका DataFlair core java programming के इस सर्टिफिकेशन कोर्स में, जहां पर आज हम देखने वाले हैं Constructor क्या होता है, which is again one of the most important topic. तो देखिए, Constructor जैसे इसके नाम से समझ में आता है कि ये यूज होगा कुछ ना कुछ कंस्ट्रक्ट करने के लिए, राइट। तो Constructor को हम डिफाइन किस तरीके से करते हैं, it is an special member method of a class which is used to initialize the data member of a class, और या फिर हम ये कह सकते हैं to initialize the object of a class। क्योंकि बीइंग अ प्रोग्रामर हम जब भी किसी क्लास को यूज करते हैं तो फ्रंट में हमेशा ऑब्जेक्ट होते हैं, डेटा हमेशा बैक में होता है। तो कहने का मतलब ये है कि सपोज अगर आपके पास कोई क्लास है और अगर आप ये चाहते हैं कि इस क्लास में जो भी मेथड्स हैं वो मेथड आपके डेटा के अकॉर्डिंग काम करें, क्योंकि क्लास मैंने आपको बोला था क्लास बनाने वाला हमेशा डेवलपर होता है और उस क्लास को यूज करने वाला हमेशा प्रोग्रामर होता है और यूजर वो व्यक्ति होता है जिसको केवल आउटपुट से मतलब है। तो हर technology को अगर आप इस तरीके से पढ़ेंगे ना कि डेवलपर का रोल, प्रोग्रामर का रोल और यूजर का रोल, तो बड़ी आसानी से सीख पाएंगे। तो बीइंग अ डेवलपर, यदि मान लीजिए मैं यहां पर एक क्लास बनाता हूं, मान लीजिए मैंने क्लास बनाई है my class. अब इस my class नाम की क्लास में मेरे पास मान लीजिए कुछ डेटा मेंबर है, integer a comma b comma c, और यदि मान लीजिए मैं यहां पर इनकी वैल्यू फिक्स कर देता हूं कि मैंने लिख दिया a इक्वल टू फिफ्टी, ठीक है, a इक्वल टू फिफ्टी या b इक्वल टू टेन, ओके, और फिर मैंने इसमें एक मेथड बना ली जो कि इन डेटा मेंबर को यूज करेंगी, लाइक ऐड मेथड, और इस ऐड मेथड में अगर हमने लिख दिया c equal to a plus b and then system dot out dot print c, ठीक है। तो आपने क्लास में कुछ प्राइवेट डेटा मेंबर लिए हैं, मान लीजिए ये प्राइवेट डेटा मेंबर है, प्राइवेट इसलिए because I don't want allowed this data member to be access outside the class. लेकिन अब आप सोचिए यदि ये क्लास मैं आपको देता हूं और इसमें मान लीजिए ऐड मेथड है, सबट्रैक्ट मेथड है, lot of methods are available जो इन डेटा मेंबर को एक्सेस कर रही है, यूज कर रही है, राइट। अब आप सोचिए कि यदि आपको मैं ये क्लास दूंगा तो मैं आपको इसकी डॉट क्लास फाइल दूंगा। याद है मैंने आपको कहा था कि जब आपके पास डॉट क्लास फाइल होती है तो आपके पास क्लास तो होती है लेकिन बाइट कोड के फॉर्मेट में, you don't have a source code of this class. तो यदि आपके पास इसका सोर्स कोड नहीं है तो ऑब्वियसली बात है आप coding में कोई चेंजेस नहीं कर पाओगे। और यदि आप सोचिए आप इस ऐड मेथड को कॉल करते हैं, बीइंग अ प्रोग्रामर आप सोच के देखिए कि आपने इस क्लास का ऑब्जेक्ट बनाया, आपने कुछ इस तरीके से लिखा my class, my class m equal to new my class, okay, या आपने इस क्लास का ऑब्जेक्ट डिफाइन किया और ऑब्जेक्ट डिफाइन करके आपने यहां पर लिख दिया एम डॉट ऐड। अब आपके पास सोर्स कोड है ही नहीं, आपके पास केवल क्लास है जो कि बाइट कोड के फॉर्मेट में है, आपने ऑब्जेक्ट बनाया, मेथड को कॉल कर लिया। तो ये ऐड मेथड आपको फिक्स आउटपुट नहीं देगी, इसका आउटपुट जब भी आप देखेंगे आपको बाकायदा यही आउटपुट मिलेगा which is 60। अब यहां पर मेरी रिक्वायरमेंट ये है कि नहीं सर, इसकी जो भी मेथड है, चाहे वो ऐड हो, सब्ट्रैक्ट हो, डिवीजन हो, मल्टीप्लीकेशन हो, इन मेथड की कॉलिंग मेरे डेटा के अकॉर्डिंग होनी चाहिए। प्रोग्रामर हमेशा यही चाहता है कि मैं जो डेटा दूंगा उस डेटा को लेके आपकी पूरी क्लास अपनी एक्टिविटी परफॉर्म करे। तो यदि आप यह चाहते हैं कि आपको डेटा अपने हिसाब से इनिशियलाइज करना है, तो अब रिक्वायरमेंट ये है कि बीइंग अ प्रोग्रामर मुझे अपना डेटा क्लास के प्राइवेट वेरिएबल तक पहुंचाना है, क्योंकि यदि मैंने इनको डायरेक्टली सेट कर दिया तो फिर ये काम तो हो ही नहीं पाएगा। ओके, तो इन क्लास के प्राइवेट डेटा मेंबर को इनिशियलाइज करने के लिए हम इस क्लास में क्या बनाते हैं, constructor. Will define constructor in the class. तो Constructor क्या होती है, वो स्पेशल मेथड होती है जो कि क्लास के डेटा मेंबर को इनिशियलाइज करने के लिए हम क्लास में बनाते हैं। और आप देखिए Constructor को स्पेशल बोलने के मल्टीपल रीजंस हैं, मल्टीपल टाइप ऑफ Constructor होते हैं, parameterized constructor, default constructor, copy constructor, ठीक है। There are lot of constructor, lot of thing जो कि इंटरव्यू में पूछे जाते हैं Constructor को लेके। तो आप जब हमारा प्लेसमेंट रेडी कोर्स देखेंगे तो वहां पर आप देखेंगे कि Constructor के हर छोटे से छोटे कॉन्सेप्ट को हमने वहां पर कवर किया हुआ है कि किस तरीके के क्वेश्चन टॉप मोस्ट एमएनसीज में पूछे गए केवल Constructor को लेके, किसको स्पेशल क्यों बोला गया है, Constructor होता क्या है, Constructor पैरामीटर्स, Constructor क्या होता है, copy constructor, default constructor, constructor overloading, इन सारे कॉन्सेप्ट्स के हर उस क्वेश्चन को कवर किया है जो कि टॉप मोस्ट एमएनसीज में पूछे गए हैं। इनसे रिलेटेड क्विजेज, इनसे रिलेटेड असाइनमेंट्स, ठीक है। तो फिलहाल तो यहां पर अभी हम बात करते हैं कि अगर मुझे क्लास के डेटा मेंबर को डिफाइन करना है तो मैं इसको स्पेशल क्यों बोल रहा हूं, उसका एक रीजन ये है कि Constructor का नाम और क्लास का नाम बिल्कुल सेम होता है, कि मैं उसी नाम से यहां पर एक मेथड बनाऊंगा। हमने क्या बोला, it is an special member method of a class. तो इसको स्पेशल बोलने के मल्टीपल रीजंस हैं। इसका नाम क्लास के नाम के सेम होता है, इसका रिटर्न टाइप नहीं होता, ये इंप्लिसिट कॉल होते हैं, there is no need to call constructor explicitly, ठीक है, इनको कॉल करना नहीं पड़ता है, ये अपने आप कॉल होते हैं, राइट। तो देखिए अब जैसे मान लीजिए, अगर मान लीजिए मैंने इस क्लास में Constructor बनाया और फिलहाल मैंने सिंपली ये लिख दिया system dot out dot println I am constructor. फिलहाल मैं इतना आपको बताता हूं, यदि मैंने लिख दिया I am constructor तो ये एक मेथड है, लेकिन इस मेथड को मुझे यहां पे कॉल नहीं करना है। मैं यहां पर जैसे ही इस क्लास का ऑब्जेक्ट डिफाइन करूंगा, ठीक है, जैसे ही आपने इस क्लास का ऑब्जेक्ट डिफाइन किया, ऑटोमेटिकली क्लास का Constructor कॉल हो जाएगा। अब आपको अगर याद हो तो मैंने कहा था कि एक ऑब्जेक्ट java में डिक्लेयर भी होता है, रेफरेंस भी होता है और डिफाइन भी होता है, ठीक है। तो अक्सर एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि क्या Constructor तीनों के लिए कॉल होते हैं? Constructor केवल तब कॉल होते हैं जब आप ऑब्जेक्ट को डिफाइन करते हैं। ना Constructor डिक्लेयर ऑब्जेक्ट के लिए कॉल होता है और ना रेफरेंस ऑब्जेक्ट के लिए कॉल होता है, ठीक है। रेफरेंस ऑब्जेक्ट क्या होता है ये अपन अभी आगे डिस्कस करेंगे कि एक ऑब्जेक्ट का रेफरेंस किस तरीके से बनता है। लेकिन मैंने आपको कहा ना boss, you can not believe that कि इंटरव्यू क्वेश्चंस किस तरीके से पूछे जाते हैं। आप देखिए उस प्लेसमेंट रेडी कोर्स को, आपको समझ में आएगा कि कितने कॉन्सेप्ट पे आपको फोकस करना पड़ेगा। ये तो हम एक अभी ओवरऑल व्यूज की बात कर रहे हैं कि Constructor होता क्या है, Constructor को क्यों हम कॉल कर रहे हैं। तो यहां पर जब मैंने लिखा तो अब आप देखिए जैसे ही मैं इस क्लास के ऑब्जेक्ट को डिफाइन करूंगा, ठीक है, बाकायदा मुझे आउटपुट मिलेगा। मान लीजिए मेरी क्लास है क्लास टेस्ट, इस क्लास टेस्ट में हमने लिखा पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन, ठीक है, स्ट्रिंग ARGS, ओके। तो यदि आप इसको डिफाइन करते हैं तो बाकायदा यहां पर आपको आउटपुट मिलेगा हेलो I am constructor, क्योंकि जैसे ही किसी क्लास का ऑब्जेक्ट डिफाइन होता है उस क्लास का Constructor कॉल होता है। अब यदि आप ये चाहते हैं कि जब इस क्लास का ऑब्जेक्ट डिफाइन हो तो सर उन डेटा मेंबर को मुझे वैल्यू देना है जो क्लास के प्राइवेट वेरिएबल्स हैं, तो मैं इस Constructor को क्या बोलूंगा, है तो ये मेथड, तो हमने इसको बोला बॉस आप एक काम करो, आप दो पैरामीटर रिसीव करो, ठीक है, एक्स और वाई में, ठीक है। तो ये जो Constructor है अब ये क्या रिसीव कर रहा है, पैरामीटर। तो जब एक Constructor पैरामीटर रिसीव करता है तो हम बोलते हैं ये Parameterized Constructor है, ओके। तो अगर ये पैरामीटर रिसीव कर रहा है तो मुझे क्या करना है, एक्स की वैल्यू ए में असाइन करनी है। तो मैंने लिख दिया a equal to x, b equal to y, okay. और अब यहां पर अगर आप ऐड मेथड लिखेंगे, वही ऐड मेथड जो भी आप मेथड बनाना चाहें, मैंने ऐड मेथड बनाई है, ठीक है, जहां पर मैंने लिख दिया suppose c equal to a plus b, या मैंने सब्ट्रैक्ट मेथड, डिवीजन मेथड, जितनी मेथड मैंने यहां बनाई है जो कि क्लास के इन डेटा मेंबर को एक्सेस करने वाली है, इन तक डेटा पहुंचाने के लिए आपने क्या किया, क्लास में Constructor बना दिया। अब जब मैं इस Constructor को कॉल करूंगा तो आप सुनना ध्यान से, अब मैं क्या करूंगा, अब इस क्लास का ऑब्जेक्ट हम कुछ इस तरीके से बनाएंगे, my class m1 equal to new my class, my class m1 equal to new my class, और यहां पर मैंने वैल्यू पास कर दी 50 कॉमा 30। तो जब किसी क्लास का ऑब्जेक्ट हम डिफाइन करते हैं और यहां से जो पैरामीटर हम पास करते हैं, आर्ग्यूमेंट हम पास करते हैं, ये जाते हैं सीधे Constructor के पास। तो आपने देखा जब भी हम ऑब्जेक्ट डिफाइन करते हैं यहां पर हम ब्रैकेट लगाते हैं, this bracket actually used for Constructor. तो यहां पर अगर मैंने 50 30 दिया है, इसका मतलब है कि आपकी क्लास का ये Parameterized Constructor कॉल होगा जिसमें 50 एक्स को असाइन होगा, 30 वाई को असाइन होगा। और अब जब आप इस क्लास का ऑब्जेक्ट देखेंगे तो इस m के लिए, m1 के लिए क्लास जब मेमोरी एलोकेट करेगी तो उस क्लास में a की वैल्यू होगी 50 और b की वैल्यू होगी 30। मतलब अब जो मैं फंक्शन कॉल करूंगा, मेथड कॉल करूंगा, वो 50 30 पर एग्जीक्यूशन परफॉर्म करेंगे। अगर आपको लगता है कि नहीं सर मुझे डेटा चेंज करना है, तो मैं इसी क्लास का एक सेकंड ऑब्जेक्ट बना के यहां पर क्या लिख सकता हूं, न्यू माई क्लास, और यहां पर मैंने वैल्यू दे दी मान लो 120 30 या 120 35। तो सेकेंड ऑब्जेक्ट ए और बी की वैल्यू 120 35 इनिशियलाइज करेगा। तो कहने का मतलब यह है कि जब क्लास में Constructor होते हैं तो ऑब्जेक्ट को हम हमारे हिसाब से डिफाइन कर सकते हैं। अब मैं m1 को अगर कॉल करता हूं तो m1 से कोई भी मेथड अगर कॉल होगी तो वो इस डेटा मेंबर को लेके एग्जीक्यूशन परफॉर्म करेगी। अगर m2 से कोई भी मेथड कॉल होगी तो वो इस डेटा मेंबर को लेके एग्जीक्यूशन परफॉर्म करेगी। So that is what an advantage of Constructor की Constructor का एडवांटेज क्या होता है, to initialize the data member of a class we define constructor in the class. तो Constructor क्या होता है, इनको स्पेशल क्यों बोला, आई होप आपको कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा।
ठीक है, और जैसा मैंने आपको बताया कि इससे रिलेटेड बहुत से क्विजेज हैं, असाइनमेंट्स हैं, इससे रिलेटेड इंटरव्यू क्वेश्चंस हैं जो आपको हमारे प्लेसमेंट रेडी कोर्स में मिलेंगे, जो कि TechVidvan की Website पर अवेलेबल है। ओके, तो I hope constructor का ये कॉन्सेप्ट अभी आपको क्लियर है। तो चलिए फिर मुलाकात करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में और बात करेंगे ऐसे ही कुछ और इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की। तब तक के लिए टाटा, बाय बाय।